पूरी जपते के साथ आज अयुद्या पहुची थी सबसे पहले वो सर्यूस्नान की सर्यूस्नान करने के बाद हनुवान गड़ी पहुची अजब भगवान रमलला के दर्सन करने के लिए जा रहे थे हैं तो उस दोरान कुछ कॉंग्रस कार करता है अपने हाथ में जंडा लेकर अपने पार्टी के जंडा लेकर वहाँ पर खड़े थे तो ऐसे में जो इस्थानिया लोग हैं उन में काफी ज़्यादा रोज था गुसा था इसलिए कि हर कोई जानता है हर कोई समझता है जो अयुद्या में है कि अगर भगवान राम के दर्सन करना है अगर आपके दिल में राम है तो आथ में भी राम का जंडा होना चाहिए और इसी वजह से आज कॉझ्रेस को आद्यावासीयों का विरोध का सामना करना पड़ा है और अमित इसलिए भी विरोध हुआ होगा क्योंकि देखिए खुद तो वो कहते हैं कि सत्तापक्ष यहां पर राजनितिक अपना बता रही है बाईश जन्वरी को और यह कोई कसांस्कृतिक कारिकरम नहीं और खुद वो जंडा लेकर पहुंचें वहां पर जी यहां बिल्कुल बिल्कुल कॉंगरेस बार बार यह कहती रही है कि बीजेपी जो है बीजेपी मंदिर बनवा रही है कारीकरτα होग्रता ओर इसी को लेकर आईधह वास्यों ने विरोध किया है तो ऐसे में इसे साफ जलगता है अध्यावासियों का मानना है कि यहाँ पर राजनीती बीजेपी नहीं खुद कॉंग्रेस कर रही है क्योंकि कॉंग्रेस पटी अपने हाथों में कॉंग्रेस का जंडा लेकर उनके कार करता है यहाँ पर पहुंचे है जब दिल में राम है तो कॉंग्रेस के कार करता हूं उसे कहा कि आप चलती रहेगी प्रभू श्री राम के अस्तित्व पर इस तरीके से सवाल तो उठाते रहेगे निमंतरन पर सियासत होती रहेगी लेकिन आवद के लोग जो है हर किसी का इंतजार कर रहे है कि वह 22 जनवरी को जब प्रान